uttarpradesh के मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ लगातार प्रदेश के स्वास्थ्य सेवा को बेहतर बनाने के लिए काम करते नजर आ रहे हैं और यही वजह है कि अपनी टीम के तेज तर्रार विधायक को उप मुख्यमंत्री बनाने के साथ ही प्रदेश का स्वास्थ्य महकमा भी सौंप दिया है और पूरी छूट के साथ स्वास्थ्य विभाग की डगमगाई स्थिति को सुदृढ़ बनाने के लिए जमीन पर उतरकर काम करते नजर आ रहे हैं और इसका असर भी देखने को मिल रहा है। बेपटरी स्वास्थ्य विभाग पटरी पर आ रही है, लेकिन कुछ जिलों में डॉक्टरों की मनमानी से जिला चिकित्सालय आने वाले मरीजों को बाहर से दवा खरीदना पड़ रहा है। आज हम आपको जो तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं वो मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ के गृह जनपद में स्थित नेताजी सुभाष चंद्र बोस जिला चिकित्सालय का है, जहां पर SIC के हंटर चलने के बाद भी डॉक्टर मरीजों को बाहर की दवाएं लिख रहे हैं। इस संबंध में जब मरीजों और तीमारदार से हमारी raftaar media की टीम ने बात की तो मरीजों और तीमारदारों का दर्द छलक पड़ा और कहने लगे, हम गरीब आदमी इस आशा में अस्पताल आते हैं कि एक रुपये के पर्ची पर अच्छी इलाज और दवा मिलेगी, लेकिन डॉक्टरों द्वारा बाहर की दवाएं लिखे जाने और इससे हम मजबूरी में दवा खरीद रहे हैं। देखने वाली बात यह है कि खबर चलने के बाद जिम्मेदारों की कब जिम्मेदारी तय करते हैं।
में है,
देखिए
जितनी है सब सामने है,
ऊपर दिखा दीजिए। सारी दवाई मिल गई?
जी।
कोई दिक्कत नहीं हुई आपको?
कोई नहीं।
बाहर की कोई दवा नहीं?
कोई दवा नहीं।
कहाँ से आए आप?
सुगरौली बाजार से।
हाँ, 3 दवा मिला यहाँ से और एक नंबर में भेजे हैं।
मतलब सब सरकारी दवाई ना?
हाँ।
कोई बाहर से नहीं खरीदना है?
अब नहीं मिलेगा तो बाहर लेना पड़ेगा।
अच्छा, क्या बीमारी थी आपको? मिली है?
अभी तो इसमें अंदर से मिली, इसके पहले बाहर से मिली थी पूरा।
कब बाहर से मिली थी? कितने दिन पहले?
6 दिन पहले।
बाहर की दवा थी, खरीद के लिए थे, अब अंदर की मिली है। क्या बीमारी थी?
यही पैर में सूजन था और दर्द कर रहा था।
तो वो जो बाहर की दवा ली है तो कितने की थी?
670।
ठीक। इस बार?
इस बार तो अंदर से दिए हैं।
ठीक।
अंदर से 1-2 दवाई दे रहे हैं सब, लेकिन बाकी सारी दवाई बाहर से दे रहे हैं। और पहली बात तो कोई सही से ध्यान से काम नहीं कर रहा है, कोई भी डॉक्टर मतलब सुन नहीं रहा है।
और आँख में मेरी दिक्कत है।
तो दवाई अंदर से मिली है?
हाँ, अंदर से दवाई मिल गई है। और एक बार इसके पहले भी जो है आए थे, दवा तो अंदर से मिल जा रही। कोई
संज्ञान में भी आया है तुरंत कि फिर से इन लोगों ने, मतलब हमारे डॉक्टर भाइयों ने दवा उपलब्ध रहने के बावजूद भी बाहर से दवाइयाँ लिखना चालू किया है। मैंने तो उनको आदेशित किया है कि केवल जनहित में अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तो जन औषधि की दवाइयाँ आप लिखें, वरना आप उनको बताएं हमारे यहाँ जो दवाएं उपलब्ध हैं। अगर ऐसा बात वो कर रहे हैं, इस तरह की मतलब दुस्साहस पुनः कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से मैं उनको दंडित करूंगा, उनके खिलाफ मैं कार्रवाई करूंगा।
एक दूसरी बात आज देखने को मिली, जो जन औषधि केंद्र है वहाँ भी बाहर की दवाएं बिक रही हैं।
सर, इसका संज्ञान जन औषधि केंद्र के संज्ञान के लिए आप ड्रग इंस्पेक्टर को मैं खुद भी बोलूँगा और भी बताऊंगा, क्योंकि मुझे भी इस संज्ञान आप ही के द्वारा भी मिल रहा है।
सर, दवाइयाँ आपसे कहा पहले भी संज्ञान में आपके था कि दवाइयाँ बाहर से लिखी जा रही हैं और फिर कुछ दिन बंद हुआ, फिर दवाइयाँ बाहर से लिखी जा रही हैं, लेकिन कार्रवाई अब तक कुछ नहीं हुआ।
जी।
आप
कार्रवाई मैंने किया है, शायद आप अगर तभी वो बीच में कुछ दिनों के लिए बंद हुआ है।
गोरखपुर इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि गोरखपुर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की कर्मस्थली है। और अगर बात करें तो स्वास्थ्य महकमे को लेकर योगी आदित्यनाथ ने अब तक तमाम उपाय किए हैं जिसकी वजह से प्रदेश की जनता को सुलभ और बहुत ही शानदार तरीके से जो दवाएं हैं वो मिल सके। लेकिन अगर हम बात करें गोरखपुर नेताजी सुभाष चंद्र बोस जिला चिकित्सालय की, तो यहाँ पर स्थिति कुछ और है। अगर हम बात करें तो यहाँ रियलिटी चेक में सबसे पहले तो वो दवाएं सामने आई जिनकी एक्सपायरी बहुत नज़दीक है, जिसमें पैरासीटामॉल है, कैल्शियम की गोलियाँ हैं और तमाम ऐसी आयरन की टेबलेट्स हैं जिनकी एक्सपायरी है, उनको मरीजों को डबल ट्रिपल डोज दिया जा रहा है। इसके अलावा यहाँ पर जो मरीज आ रहे हैं बहुत दूर से आ रहे हैं, उनकी जो पर्चियाँ हैं वो बाहर से लिखी जा रही है। मतलब ये कि मसलन अगर कोई 600 रुपये की दवा है और एक मरीज को के साथ दो तीमारदार हैं तो निश्चित रूप से उसके ऊपर ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्च हो रहा है। जबकि सरकार का की ये मंशा है कि वो जो गरीब तबके के लोग हैं उनका इलाज फ्री में निःशुल्क करे। गोरखपुर जिला चिकित्सालय की बात करें तो काफ़ी बड़ी आबादी यहाँ पर जो है इस चिकित्सालय के ऊपर डिपेंड है, लेकिन बावजूद इसके यहाँ के जो डॉक्टर हैं वो बाहर की दवाएँ जो है वो लिख रहे हैं। ये स्थिति है। हालांकि खबरें चलती रहती हैं, कार्रवाई भी होती है, लेकिन यहाँ के जो डॉक्टर हैं वो पूरी तरह से बाहर की दवाओं पर डिपेंड है। अस्पताल के ठीक सामने 4-5 मेडिकल स्टोर लाइन्स हैं जहां पर दिन भर भीड़ लगी रहती है। यहाँ पर हमारे साथ एक यहाँ के स्थानीय निवासी, उनसे बात करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर जो एक्चुअल स्थिति वो क्या है। क्या नाम है आपका?
जी, धनेश कुमार नाम है मेरा। जैसे कि बात की जाए अगर यहाँ पे जिला चिकित्सालय की, तो लगातार जो भी ये खबरें चली हैं, जो बाहर के दलाल जो थे, दवाइयाँ वो यहाँ पे बैठ के जो OPD में डॉक्टर उनके साथ बैठ के दवा लिखते थे, उनको कमीशन, अच्छा खासा कमीशन भी मिलता है जो डॉक्टर उनके साथ बैठते हैं। लगातार खबरें चली, उसके बाद थोड़ा सा लगाम लगा, लेकिन फिर स्थिति जस की तस। मामला जब गर्म होता है तो उसको कार्रवाई करने की बात कही जाती है, लेकिन बाद में उसको ठंडे बस्ते में डाल दिया जाता है। अभी जो दलाल यहाँ आते थे, जो दवा लिखवाते बैठ के, फिर कुछ दिन कार्रवाई हुई, कुछ पुलिसिया कार्रवाई हुई, यहाँ के SIC में जगह थोड़ी देर के लिए जगह, लेकिन फिर अब वो जो है पिछली बार की तरह जो संते बस्ते में मामला चला गया है, दलालों का फिर जो परिसर में आवागमन चालू हो गया है, फिर वो OPD तक पहुँचेंगे। और रही बात डॉक्टर की दवा, दलाल रहे या ना रहे, दवाइयाँ लिखी जाती हैं बाहर से मरीजों को, जो गरीब तबके के मरीज आते हैं, दवाइयाँ उनको अभी भी लिखी जा रही हैं, वो कंटिन्यू है, लगातार देखी जा रही है, कहीं से सुधार नहीं है।
क्या लग रहा है इसमें कमीशन खोरी का भी कुछ मामला है क्या?
जी बिल्कुल, कमीशन खोरी तो बिना कमीशन खोरी के तो कोई लिखना नहीं, एक जो है एक टेबलेट कोई किसी को नहीं लिखेगा। कमीशन उनका उनके पास पहुंच जाता है, दवाइयाँ डॉक्टर लिखते हैं, जो बाहर दूर से मरीज आते हैं। लगातार जो स्वास्थ्य मंत्री कह रहे हैं कि दवाइयाँ सब उपलब्ध है, अगर उपलब्ध है तो दवाइयाँ मिल क्यों नहीं, और मिलती हैं तो कुछ दवाइयाँ ऐसे हैं जो महंगी नियर एक्सपायरी जब होती हैं तो दवाइयाँ वो खुलती हैं, स्टोर रूम तब खुलते हैं जब नियर एक्सपायरी होता है। तो सरकार के मंसूबों पर पूरी तरह से पानी फेर रहा है गोरखपुर का जिला चिकित्सालय।
और अभी आपने सुना ये यहाँ के स्थानीय निवासी हैं धनेश जी, और इन्होंने बताया कि चूंकि अस्पताल के सामने इनका घर है और इस तरह की तमाम दिक्कतों से रोज जो है रोज इस तरह के लोग जो है दो चार होते हैं। अब देखते हैं कि यहाँ का जो शासन है, जो यहाँ का मेडिकल प्रशासन है वो कब जगता है और यहाँ पर गरीबों को न्याय कब मिलता है। वीडियो जर्नलिस्ट राहुल के साथ प्रदीप आनंद श्रीवास्तव, raftaar media, गोरखपुर।
तो इस खबर पर ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ गोरखपुर से सहयोगी प्रदीप आनंद श्रीवास्तव जुड़े हुए। जी प्रदीप, uttarpradesh की yogi सरकार लगातार स्वास्थ्य विभाग के दुरुस्त होने की बात करती आई है, लेकिन uttarpradesh से लगातार हमारे पास ऐसी खबरें आती हैं जो कि स्वास्थ्य विभाग की अव्यवस्थाओं को दर्शाती है और लगातार स्वास्थ्य विभाग पर सवालिया निशान खड़े करती है। आज हमारे पास जो खबर आई है वो है कि मरीजों को बाहर से दवाएं खरीदनी पड़ती हैं। अगर हम बीते दिनों की बात करें तो हमारे पास कुशीनगर से भी इसी तरह की खबर आई थी, आगरा से भी खबर आई थी, जहां पर मरीजों को बाहर की दवाएं खरीदनी पड़ती थी। अगर कुशीनगर की बात करें तो कुशीनगर की खबर को हमने प्रमुखता से चलाया भी था और उस पर स्वास्थ्य मंत्री ने का संज्ञान भी लिया था और कार्रवाई के निर्देश दिए थे, और आज फिर से गोरखपुर से इस तरह की खबर।
देखिए, अगर बात करें तो गोरखपुर इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि गोरखपुर मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ की कर्मस्थली है और हफ्ते में वो एक बार गोरखपुर आ जाते हैं। लेकिन वहीं उसके उलट अगर हम बात करें तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो जिला चिकित्सालय है उस पर एक बड़ी आबादी टिकी हुई है और उस आबादी को लेकर अगर हम देखें तो गरीब तबके के लोगों के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो बाहर से दवाएं ले सके, इसलिए वो आते हैं जिला चिकित्सालय। लेकिन यहाँ पर जो डॉक्टरों का गोरख धंधा है, जो कमीशन खोरी है, उसको लेके आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं से ये जो भ्रष्टाचार है चरम पे है। हो सकता है चूंकि डीके ठाकुर जो एसआईसी हैं, उनसे जब मैंने बात की और उनसे वर्जन लेने की कोशिश की तो उन्होंने कहा कि ये सब मामला पहले मेरे संज्ञान में था, फिर इस पे मैंने कार्रवाई की थी, अब जो है ये मामला फिर से आपके माध्यम से संज्ञान में आया है। तो उन्होंने कहा कि मैं 3 सदस्यीय एक टीम का गठन कर रहा हूँ और जल्दी ही इस पर आपको मतलब एक अच्छी जानकारी मिलेगी कि इस तरह की जो दुर्दशा है वो बंद हो गई है। तो अब देखते हैं कि खबर का जो है असर कितने स्तर तक एसआईसी को होता है और एसआईसी इस पे क्या कार्रवाई करते हैं। जी
जी प्रदीप, डॉक्टरों को कहीं ना कहीं हम भगवान का दर्जा देते हैं और उन्हें भगवान के रूप में माना भी जाता है, लेकिन अगर डॉक्टरों को इस कुकृत्य की बात करें तो सरकारी अगर निजी क्लिनिक के संचालकों की अगर बात करें तो चलो वो ठीक है कि वो अपने मनमर्जी चला सकते हैं, लेकिन सरकारी अस्पताल के डॉक्टर इस तरह की हरकत क्यों करते हैं? उन्हें तो सरकार बाकायदा सैलरी भी देती है।
देखिए, इसका बहुत ही साफ मकसद है कि जो दवाएं बाहर से लिखी जाती हैं उस पे 30% 40% का एक मोटा कमीशन तय होता है। इसको हम ऐसे समझते हैं, अगर एक दिन में एक पर्ची से 1000 रुपए एक डॉक्टर की दवा, एक डॉक्टर दवा लिखता है तो उसका जो 300 रुपया एक पर्ची पे फिक्स है।
जी
इस तरह से आप मान के चलिए कि 5000 लोग एक दिन में जिला चिकित्सालय आते हैं और इस हिसाब से आप लगा लीजिए अंदाजा कि कितना पैसा डॉक्टरों के जेब में एक दिन में आता है। तो ये जो पूरा खेल है वो पैसों का है। पैसे को लेकर जो डॉक्टर है वो बाहर की दवाओं को लिख रहे हैं। हालांकि एसआईसी का कहना है कि हमारे पास स्टोर में सारी दवाएं हैं, गंभीर बीमारियों की भी दवाएं हैं और हल्की फुल्की भी दवाएं हैं। एक बात और नोटिस की गई है आज, वो ये कि जो दवाएं एक्सपायरी डेट वाली हैं, जिनका 2-3 महीने के अंदर एक्सपायरी हो जाएगी, उन दवाओं को मरीजों को ज्यादा दिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं से जो पहले की स्टोर की हुई दवाएं हैं वो अब मरीजों को मुफ्त में पकड़ाई जा रही हैं कि वो एक्सपायरी डेट ना हो और सरकार को जो है जवाब ना देना पड़े। तो कहीं ना कहीं से एक बड़ा भ्रष्टाचार का तंत्र लगा हुआ है। हालांकि एसआईसी ने इस बात पर जो है सहमति जताई है कि वो बहुत जल्दी कार्रवाई करेंगे और इस कार्रवाई में क्या कुछ करते हैं ये आने वाला वक्त बताएगा। जी।
जी प्रदीप, हमने पत्रकारिता का धर्म निभाते हुए इस जनमानस की खबर को पटल पर रखा है। हम चाहेंगे कि uttarpradesh के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं वो इस पर कार्रवाई करें और जो इस पर दोषी पाए जाते हैं उस पर कार्रवाई की जाए। फिलहाल हमारे साथ जुड़कर तमाम जानकारी साझा करने के लिए प्रदीप आपका धन्यवाद।